नोएडा में डेंगू का प्रकोप नई ऊंचाइयों को छू रहा है। जिला अस्पताल के अलावा शहर के सभी निजी अस्पतालों में इन दिनों डेंगू के लक्षण वाले मरीज पहुंच रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी भी मान रहे हैं कि डेंगू ने पिछले सालों के मुकाबले इस साल सबसे ज्यादा मरीजों को शिकार बनाया है। इन दिनों क्या सरकारी, क्या निजी अस्पताल सभी मरीज से भरे पड़े हैं। इस साल अब तक डेंगू के सबसे ज्यादा 934 मरीज मिल चुके हैं। यह आंकड़ा एक साल में अब तक का सबसे ज्यादा है। रोजाना आठ से दस मामले सामने आ रहे हैं। सीएमओ भी स्वीकार करते हैं कि 15 मई से लेकर बीते सोमवार तक डेंगू के 925 मामले दर्ज किए जा चुके हैं।
और यदि मैं डाटा की बात करूँ तो मेरे पास अभी जो आंकड़ा है वो कल तक का है, वो उसमें यह है कि 925 केस हमारे 15 मई से लेके अभी तक यूडीएसपी पोर्टल पर अंकित हुए हैं और पिछले 24 घंटे में कोई नहीं था। ये मैं कल का डाटा आपको बता रहा हूँ।
इसके बावजूद उनका कहना है कि डेंगू का प्रकोप कम हो रहा है, आने वाले महीने में खत्म हो जाएगा। सीएमओ कहते हैं कि डेंगू के रोकथाम के लिए तीन टीमें बनाकर निरोधात्मक और दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है।
ये हमारे पास जो है, हमने तीन टीम बना रखी है जो जनपद स्तर पर सक्रिय है, जिनको हम आरआरटी बोलते हैं, और ब्लॉक स्तर पर हमारी टीम आवश्यकता के अनुसार जनरेट हो जाती है। मिनिमम एक टीम वहाँ पे हर ब्लॉक में है। इसके अलावा हमने कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ भी रखा हुआ है। किस काम के लिए रखा हुआ है कि मॉस्किटो ब्रीडर चेकर होते हैं, यानी कि ऐसी साइट जहाँ पे मच्छर पैदा हो रहे हैं, तो ऐसे हमने उनतीस लोग हमने सॉरी थर्टी नाइन हायर किए हुए हैं जो जगह जगह पे जाके वहाँ पे जो है चेक करते हैं कूलर को, फ्रिज को, पानी जहाँ पे एकत्रित है कहीं उसमें मच्छर तो पैदा नहीं हो गया। यदि मच्छर वहाँ पैदा हो गया है तो उसको निरोधात्मक कार्रवाई की जाती है, दंडात्मक कार्रवाई भी की जाती है।
अब तक साठ हजार से अधिक का जुर्माना वसूला जा चुका है।
यदि।
लेकिन शहर के अस्पतालों के हालात कुछ और ही बयान कर रहे हैं। अधिकांश हॉस्पिटल पूरी तरह वायरल और डेंगू के मरीजों से भरे हुए हैं। यहां तक कि डेंगू और वायरल बुखार के मरीज की बढ़ोतरी के कारण अस्पतालों को अतिरिक्त बेड लगाने पड़े हैं। जिला अस्पताल की क्षमता 240 बेड की है, लेकिन अस्पताल में 350 मरीज भर्ती है। नोएडा से Arvind Uttam की रिपोर्ट।